नए वीडियो में आपका स्वागत है ये लुद्याना का गंटागर आभी लुद्याना में हूँ और ये गंटागर रेल्वे स्टेस्न के पास ही है और यहां से ये वीडियो सुरू हो रहा है आज चोड़ा बजार देखने वाले हैं पूरा वीडियो देखें आपको मज़ा आने वाला है और बहुत सारी जानकारी मिलने वाली है ये इदर उपर ये ब्रीज है और ये सामने चोड़ा बजार है और ये गंटागर के इस साइड में आगे रेल्वे स्टेस्टन है आईए वीडियो सुरू करते हैं ये वीडियो यहां गंटागर के निचे से सुरू हो गया है और चोड़ा बाजार देखने वाले हैं आईए इदर चलते हैं थोड़ा मार्केट में अंदर आते हैं तो ये यहां अंदर की साइड में एक मार्केट और ये सामने का मार्केट और ये यहां ये बड़ा सा गुर पूरा मार्केट यह दर से भी चल की आए हैं आए और आगे चलते हैं और यह चोड़ा बाजार काफी पुराना बाजार है यह कुर्टा पजामा भी मिलता है यह देखिए जो आपको चाहिए सी आराम वगेरे के और यह सामने पूरा मार्केट काफी पुराना मार्केट और जैसे इसे नाम ही है चोड़ा बाजार तो चोड़ी रोड है और यह पूरा बाजार है अभी इदर गुर्द्वारा की तरफ से चल के आए और यहां पर यह चोग होता है इधर भी पुरा मार्केट इधर भी मार्केट इधर भी आप देखेंगे तो दूर दूर तक मार्केट भी मार्केट और इस साइड में भी मार्केट आईए अंदर की तरफ चलते हैं और ये अभी हमने जो चोक देखा ये गिरजागर चोक ये यहाँ पर एक चर्च है बड़ा सा इस कोणे पर पीशे गिरजागर चोक बोलते हैं और इधर से आगे ये मार्केट और भी है काफी लंबे तक आईए और अंदर चलते हैं और इधर गिरजागर से अभी चलके आए हैं ये यहाँ का मार्केट आप देखिए आगे तक पुरा मार्केट चोड़ा बाजार आईए आगे चलते हैं और ये केमरी कोटन पांच मिटर कपड़ा किरने का 300 का यह भाई यहाँ पे बेजने हैं यह भाई की दुकान है चोड़ा बजार के अंदर ये जोर्जट है तीन सो में पांच मिटर कपड़ा मलब सुखा कपड़ा देते हो आप दो फुल सूट का कपड़ा है 300 रुपे में बहुत ही सचता अंदर भी पुरा देखिए इनके पास जो दुकानों में काफी वराइटी है एक्सपोर्ट क्वालिटी बड़िया क्वालिटी और यह सच्टे में यहां पर माल मिलता है चोड़ा बजार वसे तो कपड़े के लिए और इलेक्ट्रोनिक के लिए फेमस है और आपको हर एक बजार और यहां पर यह भाई के दुकान जो यह कपड़ा बेच ले हैं और ऐसे ही बहुत सारी दुकाने हैं और आगे चलते आईए यह चाय वाले बईया यहां पर दीपू यह देगे चाय यह खुबाल खारा है इसका और यह फिका भी निकाल दिया मिठा भी इदर है और यह मेरा चाय जो खतम हो रहा है कि यह अमन स्नेक्स दीपू जो है वो इदर खड़ा था लेकित अभी छुप गया पीछे वालता मेरा नहीं लेना है तो यहां पर आप चाय भी पी सकते हैं इसी चोड़ा बजार में कौन सी गली बोलेंगे इसको दीपू पिंडी गली और यह सामने इदर चोड़ा बजार आई आगे चलते हैं और यहां काफी बीड लगा हुआ है चाय पीड़े के बाद आगे इस चोप पे आए हैं तो बहुत सारा ट्राफिक जाप क्योंकि गली पतली है बजार तो चोड़ा है लेकिन यह गली पतली है तो बीड लगी जाती है बहुत सारी है लेकि अब कितने डाइन घल कितने सादन वयरी टौ विलर यह बरर यह बट्रें वाली काड़िया यह वह सब बहुत सारा ट्राफिक है बहुत सारी परिड है है अगे चलते हैं और यह जाम से निकल क्या había यहां प्रॉक ऑगत धाउं रगा हुआ है आगे यह पूरा मार्केट यह 505 नमर दुकान आ गई और यह देखे बहुत पुराना यह लुद्याना बिल्डिंग है बहुत पुरानी पुरानी और यह चोड़ा बजार आगे तक आईये और आगे चलते हैं और ये इदर भी मार्केट और ये सामने काली चरन चोक यहां ये पुतला लगा हुआ है ये बाइल उद्याने वाले और ये सामने इदर भी एक मार्केट अंदर और ये जो में रोड जिस पर हम चलके जा रहे और आगे तक चलते हैं आईए तो ये चोड़ा बजार में हमने यहां तक का ये पूरा जो है देखा इसको और ये ओगे फेर आगे यहांसे घास मंडी शुरू हो जाती है यह बाई ने हमें बताया यहां पर ये बाई दुकान लगागी बढ़ए हैं बात वाहिन्होंने बताया कि ये घास मंडी आगे घास म तो इस वीडियो को यहीं तक रखेंगे, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, आपने यहां तक पूरा वीडियो देखा, यह देखें यहां लिखा भी है, घास मंडी चोड़ा कावजा अध लुधियाना, यह गास मंडी यहां से शुरू हो जाती है, इसको गास मंडी चोग या काली चरन चोग बोलते हैं अगले वीडियो में फिर मिलेंगे तक तक अपना और अपनों का ध्यान रखें जै हिंज जै भारत